नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है वीकेसी विशु। आज हम बताने जा रहे हैं health physical and yoga education वाली जो किताब है आपकी 5B, उसके कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, Mcq questions जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। इससे पहले अगर आपने आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? Who is the father of medical science? Option एक अरस्तु, ऑप्शन दो प्लेटो, ऑप्शन तीन हिप्पोक्रेटस, ऑप्शन चार रॉबर्ट कोच। तो दोस्तों, चिकित्सा शास्त्र का जो जनक है वो हिप्पोक्रेटस को माना जाता है। हिप्पोक्रेटस जो थे वो यूनान के एक चिकित्सक थे और इन्होंने बीमारियों के लक्षणों के बारे में विस्तार पूर्वक बताया था। इसके बाद जर्मनी के वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने भी बीमारियों को विस्तार मतलब वास्तविक कारणों पर अनेक अध्ययन करके निष्कर्ष निकाला कि जीवाणुओं के कारण ही बीमारियां होती हैं। तो सबसे पहले जो थे इसके जनक जो थे वो हिप्पोक्रेटस माने जाते हैं। इसके बाद जो थे वो रॉबर्ट कोच ने इनकी परंपरा को, चिकित्सा शास्त्र को और ज़्यादा आगे बढ़ाया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रामक रोग कितने प्रकार के होते हैं? How do infection disease spread? Option एक, एक प्रकार, ऑप्शन दो, दो प्रकार, ऑप्शन तीन, तीन प्रकार या ऑप्शन चार, चार प्रकार। तो दोस्तों इसका सही जवाब है जो संक्रामक रोग होते हैं इन्फेक्शन डिजीज़, वो दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार से फैलते हैं। पहला तो होता है प्रत्यक्ष संपर्क से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, जैसे खसरा हो गया, कुकर खांसी, टीबी। इसके अलावा दूसरों द्वारा जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है वो होता है अप्रत्यक्ष संपर्क, जैसे कोरोना वायरस, मलेरिया, टाइफाइड, हैजा, पेचिश। ये सारी बीमारियां जो हैं वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती हैं। तो ये इनडायरेक्ट जो संक्रामक रोग हैं ये फैलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संक्रामक रोगों के फैलने का माध्यम है। The medium of spread of infection disease.
ऑप्शन एक वायु द्वारा बाय एयर, ऑप्शन दो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष संपर्क द्वारा by direct and indirect contact, option तीन बाय डर्टी हैंड गंदे हाथों द्वारा, या ऑप्शन चार ऑल ऑफ द अबव यानी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो संक्रामक रोगों के फैलने का जो माध्यम होता है वो हवा द्वारा भी फैलता है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष संपर्क द्वारा भी फैलता है, और इसके अलावा गंदे हाथों द्वारा भी फैलता है। तो इसलिए अगर हम बात करें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, जिसमें खाद्य एवं पेय पदार्थ, कुछ कीट पतंग, त्वचा संबंधी बीमारी, माता पिता द्वारा, संवाहकों द्वारा या यौन अंगों द्वारा, इसके अलावा गंदे हाथों द्वारा भी जो है ये संक्रामक रोग फैलते हैं। तो हमारा इसका ऑप्शन चार जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संक्रामक रोगों से किस प्रकार से बचा जा सकता है? How can avoid to infection disease. Option एक staying with a sick person, बीमार व्यक्ति के साथ रहकर। ऑप्शन दो इम्यूनाइजेशन, टीकाकरण करवाकर। ऑप्शन तीन बाय डर्ट, गंदगी द्वारा। या ऑप्शन चार नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों संक्रामक रोग से अगर हम किसी बीमारी बीमार व्यक्ति के साथ रहेंगे तो हम खुद बीमार हो जाएंगे। इसके अलावा अगर हम गंदगी में रहेंगे तो भी हम बीमार हो सकते हैं, यानी संक्रामक रोग हो सकते हैं। लेकिन अगर हम टीकाकरण करवाएं तो इससे हमारी जो बीमारी है, जो संक्रमण का खतरा है, वो थोड़ा कम हो जाता है। इसके अलावा हम अपने आप को संक्रामक रोगों से भी बचा सकते हैं इलाज करवा के, व्यक्तिगत सफाई द्वारा, बीमार व्यक्ति से दूर रहकर, क्लोरीन युक्त पीने का पानी पीकर और रोगाणुओं को ख़त्म करके। इसके अलावा संतुलित भोजन करके भी हम अपने आप को संक्रामक रोगों से बचा सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन दो था टीकाकरण करवा के, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी बीमारी कवक फफूंद के कारण होती है? Which of the following disease are fungi fungus there are reason? Option एक दमा, ऑप्शन दो एथलीट फुट, ऑप्शन थ्री खाज, या option four all of the above. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है एथलीट फुट।
ओ सॉरी, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन चार, क्योंकि कवक और फफूंद के कारण जो है वो हमें दमा, पैर की खुजली और बदबू तथा खाज आदि जो होता है वो फफूंद के कारण या कवक के कारण होता है। तो हमारा ऑप्शन इसका चार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dog bite disease of rabies who discover the vaccine. कुत्ते के काटने से होने वाले रोग रैबीज के टीके की खोज किसने की थी? आपके ऑप्शन है रॉबर्ट हसल, ऑप्शन दो रॉबर्ट कोच, ऑप्शन तीन लुई पाश्चर या ऑप्शन चार लेवरन। तो दोस्तों जो कुत्ते के काटने से होने वाला रोग है रैबीज, इसके टीके की खोज जो थी वो करी थी लुई पाश्चर ने। तो इसका हमारा ऑप्शन तीन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इन्फ्लुएंजा बीमारी कितने दिन तक के लिए रहती है? How long for influenza disease he lives. Option एक, एक से सात दिन, ऑप्शन दो दस से बारह दिन, ऑप्शन तीन बीस से पच्चीस दिन या ऑप्शन चार नन ऑफ the above. तो दोस्तों जो इन्फ्लुएंजा बीमारी है वो बेसिकली एक से तीन दिन के लिए रहती है और अधिकतम सात दिन तक के लिए रहती है। तो इसका हमारा जो है आंसर एक से सात दिन वो सही है, ऑप्शन एक सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैला है तो उसे क्या कहते हैं? If any human disease is widespread in the whole world what is called? Option एक पेंडेमिक, ऑप्शन दो एपिडेमिक, ऑप्शन तीन एंडेमिक, ऑप्शन चार एपिजूटिक। तो दोस्तों जो इसका सही ऑप्शन है पेंडेमिक है, क्योंकि अगर किसी भी विश्व के बड़े हिस्से में कोई मानवीय रोग होता है तो पेंडेमिक कहते हैं, यानी वैश्विक महामारी। इसके अलावा अगर किसी रोग का प्रकोप कुछ समय पहले की अपेक्षा बहुत अधिक होता है आज के टाइम पे तो उसको हम एपिडेमिक कहते हैं। इसके अलावा अगर हम एंडेमिक की बात करें तो ये स्थानीय महामारी के रूप में जाना जाता है कि किसी एक खास क्षेत्र के अंदर अगर कोई महामारी हुई है तो उसे एंडेमिक कहते हैं। इसके अलावा जो एपिजोटिक है वो पशुओं के व्यापक रोग को दर्शाता है या पशुओं में जो व्यापक संक्रामक रोग होता है उसके बारे में बताता है, तो वो एपिजोटिक होता है। तो इसका हमारा ऑप्शन एक जो है पेंडेमिक वो सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है? Which of the following causes blood cancer is done in the treatment? Option एक आयोडीन 131, ऑप्शन दो सोडियम 24, ऑप्शन तीन फास्फोरस 32 या ऑप्शन चार कोबाल्ट 60। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन फास्फोरस 32। जो है फास्फोरस 32 का उपयोग जो है वो कैंसर के उपचार में, उसके ट्रीटमेंट में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इबोला है एक, इबोला इज ऑप्शन एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, आतंकवादी संगठन, ऑप्शन दो लीव फैटल वायरस, प्राणघातक विषाणु, ऑप्शन तीन एड्स टेस्ट, एड्स परीक्षण, या ऑप्शन चार नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हम इबोला वायरस के बारे में बहुत लोगों को पता भी होगा कि ये अफ्रीका में फैला था। ये एक विषाणु है, प्राणघातक विषाणु है, जो सबसे पहले अफ्रीका महाद्वीप में इसकी खोज हुई थी कि वहाँ पे फैला है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन दो सही है कि इबोला एक प्राणघातक विषाणु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी होती है? Following in human body in dengue fever whose decrease the decrease is this. Option एक प्लेटलेट्स, ऑप्शन दो हीमोग्लोबिन, ऑप्शन तीन शुगर या ऑप्शन फोर वाटर। तो इसका सही ऑप्शन है कि जब भी हमें डेंगू की बीमारी होती है, डेंगू जो है वो एक मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाला एक बीमारी है, संक्रामक रोग है। और अगर आपको कभी भी डेंगू का अगर बुखार आया है तो उसमें हमारे रक्त में मौजूद जो है वो प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है और इसी की वजह से हमें प्लेटलेट्स वाले रक्त जो है वो चढ़ाया जाता है। तो ऑप्शन एक इसका सही है कि डेंगू के बुखार में अगर अ, मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूर्य की किरण, अ, सूर्य की किन किरण से कैंसर रोग की संभावना प्रबल होती है? Cancer disease from the sun's rays probability is strong. Option एक इंफ्रारेड, ऑप्शन दो कॉस्मिक रेज यानी कॉस्मिक किरणें, ऑप्शन तीन अल्ट्रावायलेट रेज पराबैंगनी किरणें, या ऑप्शन चार नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सूर्य की वह किरण जिससे कैंसर रोग की संभावना ज़्यादा होती है वह है पराबैंगनी किरणें।
पराबैंगनी किरणें जो हैं वो अगर हमारे ओजोन परत में छेद होती है तो पराबैंगनी किरणें धरती पे आके गिरती हैं और जो जो भी इससे ज़्यादा संपर्क में आता है उसको कैंसर की बीमारी हो जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कॉस्मिक किरणें की, तो कॉस्मिक किरणें जो हैं वो धरती के आसपास रहती हैं और ये हमारे वायुमंडल के भीतर जो है आने वाली किरणों में से एक है, लेकिन धरती तक नहीं पहुंच पाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अष्टांग योग का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन एक महर्षि कपिल, ऑप्शन दो महर्षि जैमिनी, ऑप्शन तीन गौतम मुनि या ऑप्शन चार महर्षि पतंजलि। तो दोस्तों अष्टांग योग का जो प्रतिपादन है वो महर्षि कपिल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। योग की चर्चा किस दर्शन में की गई है? Yoga was discussed in philosophy. Option एक षड दर्शन, षड फिलॉसफी, ऑप्शन दो चार्वाक दर्शन, चार्वाक फिलॉसफी, ऑप्शन तीन वेदांत दर्शन, वेदांत फिलॉसफी, या ऑप्शन चार उपनिषद। तो इसका हमारा जो सही आंसर है, योग की चर्चा किस दर्शन में की गई है, तो वो है षड दर्शन, षड फिलॉसफी। ऑप्शन एक सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय दर्शन के मूल तत्वों में से नहीं है। Basic elements and characteristics of Indian philosophy is not out of. Option एक मुक्ति, लिबरेशन, ऑप्शन दो मोक्षवाद, सेल्वेशन, ऑप्शन तीन जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति, achieve happiness and prosperity in life, या ऑप्शन चार अध्यात्म परकता में विश्वास, बिलीव इन स्पिरिट। तो हमारा जो इसका सही ऑप्शन है, अगर हम बात करें कि भारतीय दर्शन के मूल तत्व की विशेषताओं में से नहीं है, क्योंकि भारतीय दर्शन में अधिकतर आध्यात्म की ओर लोगों को अग्रसर करने या आध्यात्म की ओर ले जाने का श्रेय मिला है, तो इसमें जीवन में सुख समृद्धि और त्याग करके ईश्वर की प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त किया गया है। अतः हमारा आंसर जो है वो तीन जो है वो सही है कि जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति जो है वो भारतीय दर्शन के मूल तत्व या विशेषताओं में से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चार्वाक दर्शन का दूसरा नाम क्या है?
Second name of the Charvaka philosophy, option एक षड फिलॉसफी, षड दर्शन, ऑप्शन दो लोकायत फिलॉसफी, लोकायत दर्शन, ऑप्शन तीन वैशेषिक फिलॉसफी, वैशेषिक दर्शन, या ऑप्शन चार नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों लोकायत दर्शन को चार्वाक दर्शन का दूसरा नाम कहा जाता है। इसके अलावा इस दर्शन को वैतड़िक दर्शन भी कहा जाता है, वैतड़िक फिलॉसफी। बाकी अन्य जो भी ऑप्शन दे रखे हैं उनका एक अलग-अलग भारतीय दर्शन की शाखा जो है वो माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। श्रीमद् भगवद गीता के अनुसार योग की परिभाषा है। According to Shrimad Bhagavad Gita yoga definition, option एक the union of life and soul, यानी जीव और आत्मा का मिलन। ऑप्शन दो tip of crossing the world ocean, यानी संसार सागर से पार होने, होने की युक्ति। ऑप्शन तीन stop the racer behind the picture, चित्त वृत्तियों के पीछे दौड़ने से रोकना। या ऑप्शन चार कर्मा एफिशिएंसी, कर्म कुशलता। तो दोस्तों अगर हम फर्स्ट की बात करें जीव और आत्मा का मिलन, तो जीव और आत्मा का मिलन वेदांत दर्शन के अंदर बताया गया है। योग की परिभाषा जो है वेदांत दर्शन के अनुसार जीव और आत्मा का मिलन है, तो ये ऑप्शन हमारा गलत है। सेकंड ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, संसार सागर से पार होने की युक्ति। तो ये योग वशिष्ठ ने अपनी योग परिभाषा में बोली थी कि योग जो है वो संसार सागर पार होने की युक्ति है। तीसरे ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, चित्त की वृत्तियों के पीछे दौड़ने से रोकना, ये महर्षि पतंजलि ने योग की परिभाषा देते हुए कहा था। तो यानी ऑप्शन चार जो है कर्म कुशलता, ये भगवत गीता में श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को बताई गई है कि कर्म कुशलता ही जो है वो योग की परिभाषा है, क्योंकि श्रीमद् भगवद गीता में योग की परिभाषा देते हुए श्री कृष्ण ने कहा है समत्व योग उच्यते, अर्थात समत्व का नाम ही योग्य है और समत्व का अर्थ कर्म कुशलता है, अर्थात भगवद गीता के अनुसार कर्म कुशलता को ही योग कहा जाता है। और गीता के छठे अध्याय में योगी को तपस्वियों और कर्मकांडियों से और ज्ञानियों से भी श्रेष्ठ माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा योग के प्रकार हैं, types of yoga is, option एक फाइव टाइप्स, पांच प्रकार, ऑप्शन दो सिक्स टाइप्स, छः प्रकार, ऑप्शन तीन फोर टाइप्स, चार प्रकार, या ऑप्शन फोर थ्री थ्री टाइप्स यानी तीन प्रकार। तो दोस्तों योग के प्रकार जो हैं वो छह प्रकार के होते हैं। हमारा ऑप्शन दो सही है। इसके अंदर छह प्रकारों में कर्म योग, हठ योग, मंत्र योग, सांख्य योग, राजयोग और भक्ति योग माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रकार का भोजन हमें नहीं करना चाहिए? Which of the following type of food should not eat? Option एक सात्विक आहार, ऑप्शन दो रासिक आहार, ऑप्शन तीन तामसिक आहार या ऑप्शन चार उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों सात्विक आहार यानी सात्विक डाइट का मतलब है जिसमें मसाला और खट्टे पदार्थों का कम होना। इसके अलावा हरी सब्जियां, दाल युक्त और छिलके युक्त दाल, ये सब जो ज़्यादा खाते हैं वो है सात्विक आहार। तो इस प्रकार के भोजन के बाद अगले भोजन के प्रकार के बारे में जानते हैं रासिक आहार। रासिक आहार में मेवा, मिठाइयाँ, ठंडे द्रव्य, मादक पदार्थ, तंबाकू, चाय, इन सब चीज़ों को गिना जाता है। इसके अलावा तामसिक आहार में कीटाणु युक्त भोजन, पोषक तत्व रहित भोजन, सड़े गले पदार्थ, बासी खाना, कच्चे सड़े गले फल, ये सब माने जाते हैं। तो दोस्तों इसका तीसरा टाइप जो है तामसिक आहार, इस प्रकार का भोजन हमें नहीं करना चाहिए। कीटाणु युक्त भोजन होते हैं ये और इसमें पोषक तत्व नहीं होते, सड़े गले पदार्थ होते हैं, बासी खाना और कच्चे सड़े गले फल, इन सब चीज़ों को तामसिक आहार में गिना जाता है। तो इसलिए तामसिक आहार जो है वो हमें नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चित्त मन की अवस्था के प्रकार हैं। Types of mind, state of mind are. Option एक मूढ़ावस्था, ऑप्शन दो क्षिप्तावस्था, ऑप्शन तीन एकाग्रावस्था या ऑप्शन चार उपरोक्त सभी। तो दोस्तों अगर हम मूढ़ावस्था की बात करें तो इसमें काम, क्रोध, लोभ, हिंसा ये सब रहते हैं। ऑप्शन दो में चंचल अस्थिर मन रहता है। ऑप्शन तीन में आध्यात्म की तरफ आकर्षित रहता है। ये तीनों ही एक तरीके से हमारे मन की अवस्था है। तो हमारा ऑप्शन चार जो है वो सही है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राजयोग हमारे डैश नियंत्रण का योग है। ऑप्शन एक इंद्रियों, ऑप्शन दो मांसपेशियों, ऑप्शन तीन मन या ऑप्शन चार हमारे संवेग। तो दोस्तों राजयोग को आत्मनियंत्रण के लिए प्रयोग किया जाता है। आत्मनियंत्रण का अर्थ होता है मन पर नियंत्रण, यानी राजयोग या अष्टांग योग के आठ अंग होते हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। तो हमारा जो ऑप्शन तीन है मन, वो सही है कि राजयोग से हमारे मन का नियंत्रण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंजना चक्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन एक आईब्रो के बीच में, ऑप्शन दो छाती पे, ऑप्शन तीन जीभ या जुबान में, या ऑप्शन चार पैरों में। तो दोस्तों अगर हम अंजना चक्र की बात करें तो ये हमारे माथे के नीचे और दोनों आईब्रो के बीच में स्थित होता है, यानी जहाँ पे हम बेसिकली टीका लगाते हैं तो यहाँ पे हमारे अंजना चक्र स्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पंच तत्वों में से नहीं है। ऑप्शन एक पृथ्वी अर्थ, ऑप्शन दो जल वाटर, ऑप्शन तीन सूर्य का प्रकाश लाइट ऑफ सन, या ऑप्शन चार हवा यानी वाइंड। तो पंच तत्वों में से नहीं है क्योंकि पंच तत्वों में हमारी पांच चीज़ें होती हैं, अग्नि, जल, वायु, पृथ्वी और आकाश। तो दोस्तों इसमें सूर्य का प्रकाश कहीं पे भी नहीं है, तो इसका आ, मतलब है कि पंच तत्वों में से सूर्य का प्रकाश जो है वो नहीं है। तो यानी हमारा ऑप्शन तीन जो है वो सही है, सूर्य का प्रकाश जो है वो पंच तत्वों में से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। स्ट्रेस हार्मोन होता है, ऑप्शन एक मेटा मेलाटोनिन, ऑप्शन दो इंसुलिन, ऑप्शन तीन कार्टिसोल या ऑप्शन चार सेरोटोनिन। तो दोस्तों अगर हम बात करें स्ट्रेस हार्मोन्स की तो कार्टिसोल को स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है और ये बॉडी को सूचित करता है कि आपको भूख लग रही है या नहीं। इसके अलावा बॉडी में कॉर्टिसोल लेवल बढ़ने से बॉडी में फैट और स्ट्रेस दोनों बढ़ते हैं। तो यानी हमारा जो ऑप्शन तीन है कॉर्टिसोल वो सही है कि वो स्ट्रेस हार्मोन का दूसरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीमद् भगवत गीता का अंतिम और अठारहवां अध्याय कौन सा है? ऑप्शन एक विश्वरूप दर्शन योग, ऑप्शन दो विभूति विस्तार योग, ऑप्शन तीन पुरुषोत्तम योग या ऑप्शन चार मोक्ष संन्यास योग। तो दोस्तों आ, अगर हम विश्वरूप दर्शन योग की बात करें तो ये श्रीमद् भगवद गीता के ग्यारहवें अध्याय के अंदर है विश्व दर, विश्वरूप दर्शन योग। इसके अलावा विभूति विस्तार योग ये हमारा दसवें अध्याय के अंदर है श्रीमद् भगवद गीता में। इसके अलावा पुरुषोत्तम योग की बात करें तो ये सातवें अध्याय के अंदर है भगवद गीता में। और हमारा मोक्ष संन्यास योग जो है वो हमारा अठारहवां अध्याय है श्रीमद् भगवद गीता में। तो यानी इसमें पूछा गया है कि श्रीमद् भगवद गीता का अंतिम और अठारहवां अध्याय कौन सा है, तो वो है मोक्ष संन्यास योग।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।